नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगी इंद्र आप देख रहे है टेकनिकल योगी नो ड्रामा नो किलिक बैट अली टैक और आज ये संडे और संडे होता है फंडे और आज के दिन मैं बनाता हूँ संडे कमेंट बॉक्स वाली वीडियो जो आपको बहुत पसंद आती है क्योंक तो दोस्तों यहाँ पर पहला कमेंट लिखने वाले हैं टेकनिकल फारुक और ये लिखते हैं कि संडे कमेंट आपका लाजवाब होता है लव यू सर तो लव यू मेरे भाई एक्चुली संडे कमेंट बॉक्स बनाने का आईडिया मेरे को इसलिए आया कि बहुत सारा ऐसे कमेंट होते हैं जिन पर वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता क्योंकि उनका जो आंसर होता है वो बहुत छोटा सा होता है और मुझे लगता है कि जितने भी टॉपिक्स आप गवर्मेंट जोब्स गुरू और काफी बड़ा चलेने का 245 के सब्सक्राइबर है और यह लिखते है कि बनाना तो मुझे भी आता है भाईया पर आपके समझाने का तरीक अच्छा लगता है इसलिए पूरा वीडियो देखा है मैंने मैं अभी तक 10,000 से जादा ई-बुक से कर चुके हो और यह कई लोगों ने मुझे से कहा कि सर आप बता रहें इ-बुक सेल नहीं होती है वो नहीं होती है तो आईसे लोगों से मैं सीखना चाहिए जो 10,000 इ-बुक सेल कर चुके है तो भाई करने से होता है बात बनाने से नहीं होता अगर आपको लगता है कि काम उ तो होगा मैंने खुद e-book sale किये उसके बाद ही मैंने आपको वीडियो बना के दिया था बहुत सारे लोग ने उसे पसंद किया कि e-book कैसे बनाते हैं कैसे बेशते हैं कैसे उसे earning करते हैं और मुझे लगता था कि और और भी कोई sale करके और ज्यादा लगाने से क्या होगा तो भाई 10-minute से जो अपर वीडियो होती है 10-minute से ज्यादा की वीडियो होती है 12-13 minute की उसमें आप एड लगा सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आपको अर्णिंग भी उतनी जादा होगी, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखें, अगर आपका click-through rate CTR चैनल पर बढ़ा हुआ है, तो ज़्यादा एड ना लगाए, क्योंकि आप ज़्यादा एड लगाओगे, तो ज़्यादा क्लिक होगे और CTR और ज़्यादा बढ़ तो आप 10 मिनट की वीडियो अगर आपको ज़्याद के साड़े 10 मिनट की, तो आप 3 एड आराम से लगा सकते हो, और अगला जो कमेंट है, ये लिखने वाले हैं, एंजल, आर्ट्स, एंड क्राफ्ट्स, और ये लिखते हैं, सर आपके वीडियो के साइड में, स्टार्टिं लोग हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो लोगों को नहीं बताते हैं, अपने वीवर से छुपाते हैं बात, लेकिन मैं यार छुपाना नहीं चाहता है, इसलिए मैं जब भी किसी वीडियो का पेड प्रमोशन करता हूं, स्पोंसर्शिप करता हूं, तो यूट्यू पेड़ प्रमोशन है और उसे आप अपने विवेक के द्वारा इस्तेमाल करें और अगला जो कमेंटर यह है पार्थ सावलिया जी का और यह लिखते हैं भाई तीन लाग सबस्काइबर जल्दी पूरा करो यार मैं मरने वाला हूँ तो भाई यार मरो मत ओ यार अगर मेरे ती किलिक करोगे हो जाएंगे और आपको चीब बता दूँ जितने भी यूट्यूबर से जादा हो चुके तो आपने अपना कस्टम यूरल ले लिया होगा अगर नहीं लिया है तो मैंने इस पेक वीडियो बनाई हुई है कि आप अपना कस्टम यूरल कैसे ले सकते हैं आप व चैनल पर मिल जाएगी और अगर आपने कस्टम यूरल ले लिया है तो भोध अच्छी बात है रही बात चेंज करने की तो मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कस्टम यूरल यूट्यूब चल के लिया अगर एक बार सैट कर दिया गया तो फिर वो चेंज नहीं हो सकता है और अगला जो कमेंट है ये रिखने वाले पियार हिंदी टैक, ओके पियार हिंदी टैक लिखते हैं, पोलिटिक्स में मोदी जी और टैक में योगी जी छा गए गुरू जी, मैं आपका हर वीडियो देखता हूं सर, आप 200% सही बाते बताते हो, प्लीज लाइक करो भाई लो, तो यार, बहुत बहुत थैंक्यू, यार, बहुत ही प्यारा कमेंट आपने किया, और कहां मोदी जी से आप मेरे तुलना कर रहे हैं, इतना प्यार तो मत दो, वरना मैं कहना भाई हो जाओंगा, बहुत बहुत थैंक्यू, आपका प्यार हिंदी टैक, इसी तरह आप अपना यूटुबर क्या होता है और छोटा यूटुबर क्या होता है मुझे एक कीछी समझ बाते कि यूटुबर नया होता है और पुराना होता है बड़ा छोटा कुछ नहीं होता भाई और दूसरी बात यह कि आपके दिमाग में जो एक कीड़ा है कि भाई मैं सिर्फ बड़े यूट्यूबर का पिन करता हूँ इसका इलाज तो मेरे पास नहीं है और किसी डॉक्टर के पास भी नहीं है अगर मुझे को ऐसे डॉक्टर मिलेगा तो मैं आपको जो है सीरियल वर्ड लिखने वाले और ही लिखते है सर अगर हम लोग टी सीरीज को क्रेडिट देते हैं तो कॉपरेट श्ट्राइफ आएगा या नहीं आएगा प्लीज एल्प मी मिरे भाई टी सीरीज हो सारे गामा हो यूनिवर्सल हो टिप्स हो कोई भी म्यूजिक कमपनी हो अगर आप उनको क्रेडिट देते हैं और उनका जो म्यूजिक आपने यूज किया है वो फ्री नहीं है लाइसेंस ने को पाजिस्टर ने लाइसेंस लिया हुआ है तो भाईया कोपिरेट क्लेम आ सकता है कोई प्रॉब्लम नहीं है क्रेडिट देने से सामने वाली कमपनी आपको कोपिरेट क्लेम ना दे ऐसा कहीं भी नहीं लिखा हुआ है क्रेडिट देना हमारी एक यूमेनिटी होती है बस इसके लावा कुछ नहीं होता है और अगर जो कमेंट हैं लिखने वाले हैं मैं अपने चल पर एक ही वीडियो को कितनी बार डाल सकता हूँ अगर उसे अलग अलग तरीके से अप्लोड करूँ जैसे किसी एक गाने को एक बार सिंगर के साथ बाद मुशी गाने को फिल्म के गाने की तरह अप्लोड करूँ किरप संका का समागा अंतर है तो मेरे भाई देखें बात यह है कि एक वीडियो को आप अपने चल पर एक बार अप्लोड कर सकते हैं दूसरी बार करेंगे तो वो डूपलिकेट हो जाएगी लेकिन अगर आप कॉंटेंट चेंज कर देते हैं मालो समकी कुछ ओडियो चेंज कर देते हैं आपना वीडियो चेंज करते हैं यानि कि पहले वाली जो वीडियो है दूसरी वाली वीडियो से अलग होती है सिमिलर नहीं होती है तो भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है आप कर सकते हैं लेकिन सिमिलर वीडियो सेम टू सेम वीडियो आप नहीं करते हैं मलब similar का मतलब भी यह कि उससे मिलती जुलती तो आप कर सकते हैं, लेकिन exact वही save video दो बार आप upload नहीं कर सकते हैं, और अगला जो comment लिखने वाले हैं, दादा बेकार, मलब दादा तो है लेकिन बेकार वाले हैं, और यह लिखते है भाई YouTube की और website की email एक होगी तो चलेगा, ब approve करता है, monetization वो अलग होता है, और जो वो होता है, वो अलग होता है, यानि इस पर hosted होता है, उस पर non hosted होता है, तो कोई problem यह लेकिन एक चीज़ ध्यान लखना, YouTube के लिए आपको अलग से approval लेना पड़ेगा, और वेट साइट के लिए आपको अलग से लेना पड़ेगा, और कुछ भी knowledge मिलती है, और चैनल को भाया कर लिजे, सब्सक्राइब और notification bell को जरूर से जरूर दबा लेना, ताकि नए नए वीडियो की जानकरी आपको समय समय पर मिलती रहे, कोई भी notification आपके mobile पर पप से आए, और अप टप से उस पर किलिक करके वीडियो देख ले, मैं यो